नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel पर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य सब्सक्राइब करें। मित्रों, सूर्य देव को जल चढ़ाते समय भूल से भी न करें ये गलतियां। पुराणों के अनुसार कहा जाता है कि संसार के समस्त मनुष्य को स्नान करने के बाद भगवान सूर्य देव को अवश्य जल चढ़ाना चाहिए। तांबे के लोटे से जल चढ़ाना बहुत ही अच्छा माना जाता है। जल के साथ अक्सर एवं फूल मिश्रित कर सूर्य देव को जल चढ़ाने से सूर्य देव बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। जन को चढ़ाते समय सूर्य देव के मंत्र का उच्चारण भी करना चाहिए। इससे मन में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। जिन लोगों का स्वास्थ्य अक्सर खराब होता है, यदि वे लोग हर सुबह स्नान करने के उपरांत सूर्य देव को जल चढ़ाते हैं तो उनको स्वास्थ्य से संबंधित जितनी भी समस्या होती है उन सभी का निवारण हो सकता है। बहुत से लोगों की कुंडली में सूर्य की दशा ठीक नहीं होती है। इन लोगों को अवश्य ही रोजाना स्नान करने के पश्चात सूर्य देव को जल चढ़ाना चाहिए। इससे उनके घर में जो भी प्रॉब्लम है उसमें सुधार आ सकता है। सवाल यह है कि सूर्य देव को कैसे जल चढ़ाएं एवं कब जल चढ़ाएं। चलिए अब हम बात करते हैं कि सूर्य देव को जल चढ़ाते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। यदि आप सूर्य देव को जल चढ़ाते समय ये गलतियां कर रहे हैं तो सूर्य देव को जल चढ़ाना और न चढ़ाना एक समान है। तो आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से सूर्य देव को जल चढ़ाते समय होने वाली गलतियों के बारे। सबसे पहली बात, पूर्व की ओर मुख रखें। भगवान सूर्य को हमेशा पूर्व की ओर मुख रख के जल चढ़ाना चाहिए। जल चढ़ाते समय उस जल की छींटें आपके पैरों के ऊपर नहीं पड़नी चाहिए। हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि जहां से भी आप जल चढ़ा रहे हैं उस स्थान से सूर्य देव को देने वाले और का जल आपके पैर में किसी भी हाल में नहीं गिरना चाहिए। और अगर जल चढ़ाते वक्त आपके पैर में वो जल गिरता है तो यह अच्छी बात नहीं है, क्योंकि इससे सूर्य देव रुष्ट हो जाते हैं। सूर्य देव को जल चढ़ाते समय सूर्य देव के इस मंत्र ओम सूर्याय नमः का जाप करें। दूसरी बात, बिना स्नान किए जल चढ़ाएं। सूर्य देव को स्वच्छता बेहद ही पसंद है और ऐसे में यदि आप बिना स्नान किए उन्हें जल चढ़ाएंगे तो वो आपसे रुष्ट हो जाएंगे और आप जिस कारण से उन्हें जल चढ़ा रहे थे उस कार्य में भी आप असफल हो जाएंगे, तो भूल से भी यह गलती न करें। तीसरी बात, ताम्र पात्र का उपयोग। आजकल लोग प्लास्टिक की चीजें बहुत ज्यादा यूज करते हैं। प्लास्टिक की किसी भी प्रकार की चीजों से सूर्य देव को जल कदापि अर्पित न करें। इसके अलावा स्टील, पीतल, आज इत्यादि पात्रों का भी प्रयोग न करें। सूर्य देव को जल चढ़ाने के लिए हमेशा ताम्र पात्र का प्रयोग करना चाहिए। इसके पीछे वैज्ञानिक कारण यह भी है कि सूर्य देव की उष्णता से प्लास्टिक से कुछ जहरीली गैसें निकलती है।
जो हमारी सेहत के लिए भी अच्छी नहीं होती। चौथी बार ब्रह्मा मुहूर्त में ही सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। कोशिश करें कि ब्रह्मा मुहूर्त में ही आप सूर्य देव को जल अर्पित करें। ब्रह्मा मुहूर्त का समय अर्थात सुबह के तीन से पाँच बजे का समय सूर्य देव को जल अर्पण करने का सबसे अच्छा समय माना गया है। जल चढ़ाने से पूर्व आपके नियमित क्रियाकलाप भी पूर्ण होने चाहिए। आप स्वच्छ वस्त्र पहनकर ही सूर्य भगवान को अर्घ्य दें। ऐसा करने से नवग्रह की कृपा जल चढ़ाने वाले व्यक्ति के ऊपर सदैव बनी रहती है। पांचवी बार अक्षत एवं फूल अवश्य चढ़ाएं। सूर्य देव को जल चढ़ाते समय जल में अक्षत रोली फूल अवश्य होनी चाहिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो अक्षत से काम चला सकते हैं, बस खाली सिर्फ जल चढ़ाएं। छठी बार हाथ सिर के ऊपर रखें। हमेशा अपने हाथों को सिर के ऊपर रखकर ही सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। जब जल की धारा सूर्य देव को अर्पित करते वक्त गिरती है तो उसी धारा से सूर्य देव को देखना चाहिए। कहा जाता है कि ऐसा करने से व्यक्ति के ऊपर सूर्य देव की कृपा हमेशा बनी रहती है एवं व्यक्ति के मन में सकारात्मक ऊर्जा भी प्रवेश करती है। सातवीं बार चप्पल न पहने। भूल से भी आपके पैर में चप्पल नहीं होनी चाहिए। यदि आप सूर्य देव को चप्पल पहनकर जल अर्पण करेंगे तो वो आपसे रुष्ट हो जाएंगे और आपके जितने भी काम रुके हुए हैं वो सभी काम कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए हमेशा सूर्य देव को नंगे पैरों में रहकर ही जल अर्पित करें। आठवीं बार रविवार के दिन अवश्य जल चढ़ाएं। आप हर दिन सूर्य देव को जल चढ़ाएं या न चढ़ाएं, लेकिन रविवार के दिन सूर्य भगवान को जल अवश्य चढ़ाना चाहिए, क्योंकि रविवार का दिन सूर्य भगवान का दिन होता है। इस दिन को अवश्य ही हर व्यक्ति को सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। इससे यदि आपकी कुंडली में किसी प्रकार का कोई सूर्य से संबंधित दोष हो तो वो दोष गोद में परिवर्तित हो जाएगा। नौ बात सादा भोजन का सेवन। यदि आप सूर्य देव को हर दिन जल चढ़ाते हैं तो इस बात का अवश्य ध्यान रखिए कि आप रविवार के दिन मांसाहार का सेवन न करें। मसूर की दाल, लाल रंग की सब्जी न खाएं। यदि आप रविवार के दिन स्थान ग्रहण करते हैं तो यह बहुत ही अच्छी बात है। रविवार के दिन लाल वस्त्र भूल से भी न पहनें। दोस्तों, अब बात करते हैं उपायों के बारे में। तो रविवार का दिन भगवान सूर्य देव को ही समर्पित होता है। रविवार के दिन भगवान सूर्य देव की पूजा करना बहुत अधिक लाभकारी होता है। वैसे तो हमें प्रतिदिन ही सूर्य भगवान की पूजा करनी है, लेकिन रविवार के दिन विशेष रूप से भगवान सूर्य देव की पूजा कर लेनी चाहिए। तो आपको एक तांबे का पात्र लेना है। उस तांबे के पात्र में आपको जल रखकर भगवान सूर्य देव को हर रविवार को अर्पित करना है।
अगर आप प्रतिदिन नहीं कर पाते हैं, रविवार को अवश्य करें। वैसे आपको प्रतिदिन सूर्य देव को जल जरूर देना चाहिए, चाहे आप कोई भी पूजा नहीं कर पाते हैं, आपके पास समय नहीं है तो आप सिर्फ स्नान करने के बाद सूर्य देव को जल अर्पित कर देते हैं, तब भी आप के जन्म कुंडली के ग्रह दोष समाप्त हो जाती है और आपको जो भी परेशानियां होती है उन परेशानियों से मुक्ति मिलती है। जब आप सूर्य देव को जल अर्पित करते हैं तब आप गायत्री मंत्र का जाप करें। गायत्री मंत्र का जाप आप यथासंभव कर सकते हैं। अगर आपके पास समय है तो 108 बार कर लीजिए, नहीं तो जितनी देर आप सूर्य देव को जल दे रही है वहां पर खड़े होकर सूर्य देव के सामने 5 मिनट तक कर लीजिए, इससे आपको बहुत लाभ होता है। गायत्री मंत्र का जप करने से, जैसे सूर्य देव को जल अर्पित करते समय जब हम गायत्री मंत्र का जप करते हैं तो हमारी नौकरी में अगर कोई बाधा आती है तो वो दूर होती है, नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है। रविवार के दिन सुबह जब आप सूर्य देव को अर्घ्य देते हैं तो उसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दीजिए, इससे आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। भाग्य का साथ बहुत लोगों को नहीं मिलता है और बहुत से लोग कंप्लेंट करते हैं कि हमारा भाग्य हमारा साथ नहीं देता है। ऐसे में भाग्य का प्रबल कारक माना गया है भगवान सूर्य को। तो जब आप सूर्य देव को सुबह जल देते हैं तो जन्म देते समय आपको गायत्री मंत्र का जप करना है और उसके अलावा आपको भाग्य का साथ चाहिए तो रविवार के दिन गुड़ और चावल का दान करना अच्छा माना जाता है। गेहूं का दान भी आप कर सकते हैं। गेहूं और गुड़ का दान करना बहुत श्रेष्ठ माना गया है और इसको करने से आपके सभी काम बनने लगती है। अगर आप यह दान करते हैं तो सूर्य देव की कृपा से आपके रुके हुए काम होते हैं वो बनने लग जाते हैं, भाग्य का साथ आपको प्राप्त हो जाता है। अगर आपके आत्मविश्वास में कमी आ गई है, पराक्रम में कोई कमी आ गई है और आत्मविश्वास आपका कमजोर होता जा रहा है तो ऐसे में रविवार के दिन आप अपने माथे पर लाल चंदन का तिलक लगाएं। लाल चंदन जल में डालकर भगवान सूर्यदेव को अर्घ्य दे दीजिए और अपने माथे पर भी आपको लाल चंदन का तिलक लगाना है। जब आप भगवान सूर्यदेव को जल देते हैं तब आप उसमें लाल चंदन डालेंगे। जब सूर्यदेव को जल अर्पित करते हैं तो उसके बाद उस तांबे के पात्र में थोड़ा सा जो लाल चंदन है वो किनारे पर लगा होता है। जब हम कोई भी वस्तु डालकर अर्पित करते हैं तो किनारे पर थोड़ा सा लग ही जाता है। उस पात्र से ही अनामिका उंगली में आपको लाल चंदन लेना है और इसे अपने मस्तक पर लगाना है और अगर आप यह प्रतिदिन करते हैं तो बहुत शीघ्र आपके आकर्षण में वृद्धि होती है, आपके सभी काम बनने लग जाती है। आप अगर व्यापार करते हैं तो आप जिनसे भी डीलिंग करते हैं।
जिनसे भी आपका व्यापार है, जिनसे भी आपका व्यापारिक रिश्ता है, बहुत मजबूत स्थिति में होता है। आपके मान सम्मान के साथ आपके आत्मविश्वास में भी वृद्धि होती है। अगर आप सूर्य देव की कृपा पाना चाहते हैं तो लाल मसूर की दाल किसी ब्राह्मण को रविवार के दिन दान कीजिए और अगर आप किसी ब्राह्मण को लाल मसूर की दाल दान करते हैं तो इससे आपके जन्म कुंडली के ग्रह दोष दूर होते हैं। ये आप सात रविवार कर लीजिए। जैसे कि आप दान करते हैं, अब जैसे इस रविवार से आपने शुरू किया तो सात रविवार लगातार कर देंगे तो आपको बहुत शीघ्र लाभ हो जाता है, ग्रह दोषों से मुक्ति मिल जाती है। रविवार के दिन गुड़ खाकर किसी काम पर निकलना चाहिए। जैसे प्रातःकाल आप थोड़ा सा गुड़ खा लेते हैं तो इससे सूर्य देव बली हो जाते हैं। और गुड़ और चावल से बनी हुई खीर अगर आप सूर्य देव को चढ़ाते हैं तो इससे दिन भी बहुत अच्छा हो जाता है। भगवान सूर्य देव को अर्पित करने के बाद आप ये खीर प्रसाद स्वरूप स्वयं भी खा सकते हैं और परिवार के सभी लोग भी खा सकते हैं। इससे आपकी तरक्की होती है, जीवन में आपको सफलता की प्राप्ति होती है, व्यापार हो नौकरी हो हर जगह आपको तरक्की मिलती है। और अगर आपके घर में कोई बीमार है, बहुत समय से बीमार है, तो उनसे कहें कि वो सूर्य देव को तांबे के पात्र में रोली और लाल फूल डालकर जल अर्पित करें। लाल फूल आप कोई भी ले सकते हैं, गुलाब का, गुड़हल का, जो भी लाल पुष्प उपलब्ध हो उसको तांबे के पात्र में डालकर थोड़ी सी रोलियां लाल चंदन डाल सकते हैं। ऐसा करने से सूर्य ग्रह बली हो जाता है तो आत्मविश्वास बढ़ता है। आत्मा के कारक है सूर्य देव और जब हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है, रोगों से मुक्ति मिलती है, नकारात्मक शक्तियों से छुटकारा मिल जाता है, दवा या शीघ्र ही काम करने लग जाती है। रविवार के दिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आप चाहते हैं आपको सूर्य ग्रह का पूर्ण लाभ प्राप्त हो, चाहे आपकी जन्म कुंडली में सूर्य मजबूत स्थिति में भी हो, तब भी रविवार के दिन आपको आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ अगर आप प्रतिदिन तीन बार करती हैं या फिर तीन बार रविवार को भी कर लेते हैं तो इससे भी आपके जीवन की परेशानियां दूर होती है। आपके मन में कोई भी काम न हो, जैसे हमने शुरू में ही कहा है, गुण चाहिए, संतान चाहिए, मान सम्मान चाहिए, आत्मविश्वास चाहिए, नौकरी में सफलता चाहिए, शिक्षा में सफलता चाहिए, सरकारी नौकरी चाहिए, जीवन में आपकी कोई भी समस्या हो उस समस्या से मुक्ति पाने के लिए आपका आत्मविश्वास बली होना बहुत आवश्यक है। अगर आपके अंदर आत्मविश्वास होगा तो आप किसी भी समस्या से मुक्ति पा लेंगे और आत्मविश्वास की प्राप्ति तभी होती है जब सूर्य ग्रह हमारी जन्म कुंडली में अच्छी स्थिति में होते हैं।
एक बहुत ही अचूक उपाय हम आपको बताने वाले हैं। ये उपाय आप अवश्य कीजिए अगर आप किसी भी प्रकार से किसी भी समस्या से घिरे हुए हैं, कोई भी आपकी विशेष कामना है तो ये उपाय जरूर कीजिए। सूर्य को आप जब जल देते हैं तो जल देते समय जल में आपको एक बिल्वपत्र डालना है और इस बिल्वपत्र के साथ भगवान सूर्यदेव को जल देना है। तो आप तांबे का पात्र ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा गंगाजल डाले, थोड़ा सा जल डाले, थोड़ा सा रोली डाले और इसके साथ ही एक बेलपत्र डाल दीजिए। आप थोड़े से अक्षत भी डाल सकते हैं। ये सब डालकर भगवान सूर्यदेव को जल देना है। सात बार में आपको जल देना है। जैसा कि बताया जाता है, आपको तीन बार में जल देना चाहिए। रुक रुक कर एक ही पात्र का जल हम तीन बार में देते हैं। हमें बिल्व पत्र डालना है। तो इस विशेष सामग्री की वजह से हम इस जल को सात बार में भी दे सकते हैं। तो आप रुक रुक कर उसी जल को एक पात्र के जल को ही सात बार में दीजिए। भगवान सूर्य देव को देखते हुए आपको मंत्र बोलना है, ओम हरि भरी बहरीन सूर्याय नमः, ओम हरि बहरीन बहरीन सूर्याय नमः। तो इस प्रकार से आप इस मंत्र को बोलते हुए अगर सूर्य देव को जल अर्पित करते हैं तो शीघ्र ही आपके मन की कामनाएं पूर्ण हो जाती है। आपकी जो भी कामना है भगवान सूर्य देव से कहीं थोड़े समय तक आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। चाहे तो एक बार या तीन बार या फिर 108 बार गायत्री मंत्र का जाप कर लीजिए या भगवान सूर्य देव का कोई भी एक मंत्र जिसका आप 108 बार जप कर सकते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में हमने सूर्य को मजबूत करने का उपाय बताया है। सूर्य को मजबूत करना बहुत ही आवश्यक है। सूर्य आत्मा के कारक है और सबसे जरूरी है आत्मविश्वास का बली होना। अगर हम जीवन में किसी भी प्रकार की सफलता पाना चाहते हैं तो बहुत जरूरी है कि आप सूर्य देव की आराधना कीजिए, प्रतिदिन कीजिए और रविवार के दिन विशेष रूप से कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। तो दोस्तों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट में अवश्य बताएं। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और कमेंट में जय सूर्य देव लिखना ना भूलें। धन्यवाद।